Hello friends, welcome to Success Dreamers the Avengers. और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Chegg Q and A expert registration process के बारे में। तो इससे रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियो बना दिए हैं, आप किस तरह से जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं उसके जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिए हैं। और साथ साथ मैंने एक Chegg से रिलेटेड पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उस प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं Chegg से रिलेटेड वीडियोज़ लगातार बनाता रहता हूँ, तो आप तक Chegg से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पहुंचने वाली है। ओके, तो आज की वीडियो मैंने बनाई है डाउट से रिलेटेड, क्योंकि मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई थी डाउट से रिलेटेड। बेसिकली क्या होता है कि आपको जब आप रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट कर रहे होते हैं तो बहुत सारे डाउट आते हैं। मैंने इससे पहले जो वीडियोस बनाई तो मेरे को कमेंट में बहुत सारे क्वेश्चंस मिले जो कि मेरे से बहुत सारे दोस्तों ने पूछ रखे थे, तो मैंने उन क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए वीडियो बनाने के बारे में सोची। ओके, तो चलिए अब हम बात करते हैं कौन कौन से डाउट्स आपको होते हैं जिनको आपको क्लियर करना पड़ेगा। सबसे पहली चीज़, पहला जो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, पहला क्वेश्चन ये आता है कि भाई हम जब रजिस्ट्रेशन करते हैं अपना, तो रजिस्ट्रेशन करते समय क्या हमारा जो रजिस्ट्रेशन का नाम है और हमारा अकाउंट जो डिटेल्स है वो अलग अलग हो सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको याद रखना पड़ेगा दोस्तों, जिस नाम से आपने अपना रजिस्ट्रेशन करा है और जो आपका अकाउंट डिटेल है वो सेम होना चाहिए। अगर आपका नाम मान लीजिए आपने रजिस्ट्रेशन करा राहुल के नाम से, लेकिन अकाउंट में आपका नाम मोहन है, तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जो है वो कैंसिल करा जा सकता है। या फिर वो आपसे कह सकते हैं कि भाई आपने राहुल के नाम से रजिस्ट्रेशन करा था तो अकाउंट डिटेल भी आप राहुल के नाम की ही दीजिए। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ओके, दूसरी चीज़, ये बहुत मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन इसको लोग इग्नोर कर देते हैं और उसके बाद उनको परेशानी होती है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब उनको रजिस्ट्रेशन करना होता है तो किसी भी नंबर और ईमेल आईडी को उस समय यूज़ कर लेते हैं। वो सोचते हैं कि ईमेल आईडी का कुछ खास यूज़ नहीं होगा, क्योंकि भाई हमारे पास तो नंबर है तो नंबर से सारी चीज़ें हो जाएगी। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आपको उसी ईमेल एड्रेस का इस्तेमाल करना है जिसको आप प्रॉपरली यूज़ करते हैं, क्योंकि जब आपका टेस्ट क्लियर हो जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, उसके बाद आपका नंबर और ईमेल आईडी वेरिफिकेशन भी होता है, ठीक है। और Chegg जितनी भी कम्युनिकेशन करता है अपने क्यू एंड ए एक्सपर्ट्स के साथ, वो ईमेल के थ्रू ही करता है। तो आप अपने ईमेल आईडी को, जेन्युइन ईमेल आईडी को ही वहाँ पे भरें, ताकि बाद में आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम ना होने पाए। तीसरी चीज़ दोस्तों क्या आती है, बहुत सारे लोगों ने मेरे सामने क्वेश्चन रखा कि भाई क्या मैं सब्जेक्ट चेंज करता हूँ, क्योंकि उन्होंने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे तो एक सब्जेक्ट भर दिया, मान लीजिए मैंने उस समय भर दिया कैलकुलस, लेकिन मैं बाद में चाहता हूँ कि मेरा सब्जेक्ट चेंज होके जो है वो मैथमेटिक्स हो जाए। तो आप ऐसा नहीं कर सकते। रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपने जो सब्जेक्ट चूज़ कर लिया दोस्तों, आपको उसी सब्जेक्ट पर स्टिक रहना पड़ेगा, बाद में आप उस सब्जेक्ट को चेंज नहीं कर सकते।
चौथा क्वेश्चन, क्या मैं एक ही नंबर से, एक ही मोबाइल नंबर से, एक ही ईमेल एड्रेस से बार बार अकाउंट बना सकता हूँ? तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। आपका एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल एड्रेस जब Chegg पर रजिस्टर हो जाता है तो आप उसको दोबारा यूज़ नहीं कर सकते। इसीलिए मैं आपको बहुत ध्यान से मतलब बोलना चाहूँगा कि आप अपने जो, जो सारे प्रोसेस को कंप्लीट करें तो बहुत ध्यान से कीजिए, क्योंकि बाद में अगर आपका किसी भी तरह से वो प्रोसेस इनकम्प्लीट रह जाता है या पूरा नहीं हो पाता है तो आपको वो नंबर और ईमेल एड्रेस यूज़ करने को नहीं मिलेगा, तो बाद में आपके सामने बहुत परेशानियाँ आ सकती है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मेरे को आपको बतानी थी। एक्चुअली ये आपका डाउट सेक्शन का दूसरा वीडियो है, इससे रिलेटेड मैं एक वीडियो पहले भी बना चुका हूँ और उसका जो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है। तो अगर आपको कोई और डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर भी दे रखा है, आप उस नंबर पे मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट में जाके Chegg से रिलेटेड मेरी और भी वीडियोज़ हैं, वो वीडियोज़ भी आप देख सकते हैं। आपको जो भी डाउट होंगे वो सारे डाउट आपके I think clear हो जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर मैंने आपकी हेल्प करी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.